Hello students, अब हम आचुके अपने part 3 पे, और part 3 बहुत important concept में यहाँ पर आपकी साथ discuss करने वाला हूँ, दो part आप लोगोंने अच्छे से देख लिये हैं, यहाँ पर concept कुछ इस तरीके से रहेगा, जब हमारे पास variable जादा और equations कम हो, variable जादा और equation कम, तो किस तरीके से फिर उस equation को solve करके, अलग-अलग बंदों की efficiency निकाली जाएगी, exams में question आए हैं यहाँ से, काफी अच्छे question बनते हैं, अब हम देखते हैं, अपना part 3 और questions किस तरह के आते हैं वो, चलिए, students, देखते हैं, तो students, अब हम next type पे चलते हैं, और next type को नाम दिया है, मैंने type 4, इसे मैंने नाम दिया है type 4, यह full type का question, 4 type क्या होगा, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आपको, कि यहाँ पर हमारे पास 2 equation रहेगी, और 3 variable रहेंगे, यह 3 equation रहेगी, 4 variable रहेंगे, तो किस तरीके से solo होगा, question आपने पढ़ा लिया होगा, solution हम देखते हैं, तो solution देखते हैं, तो इसने कहा कि A plus B, कितने days में काम कर रहे हैं, 12 days में काम कर रहे हैं, और B plus C, कितने देज में काम कर रहे हैं, यह काम कर रहे हैं, 16 देज में, अब इसने लिखा है, कि after A has been working at it for 5 देज, A ने कितने दिन तक काम किया, 5 देज तक, फिर B आया, B ने कितने देज तक किया, 7 देज तक, फिर C ने जो बचा हुआ काम है, वो 13 दिन में खतम कर दिया, तो बात ऐसे हुई, कि A आया, A ने 5 देज तक काम किया, उसके बाद A चला गया, फिर B आया, बी ने जो काम है, वो आगे 7 दिन और किया, और फिर जो काम बचा, वो C के हिस्से में गया, और C ने ये काम 13 दिन में किया, तो बताईए, C अकेला इस काम को कितने दिन में करेगा, तो अब यहां से समझते हम लोग, सबसे पहला हमारा काम होता है कि हम total work find out कर ले, total work कैसे, LCM लेकर, और इन दोनों का LCM है वो कितना हैगा 48, तो इसका मतलब मुझे 48 unit काम करना है, अगर A और B 12 days में 48 unit काम करना है, तो 1 day में कितना काम करना है 4 unit, और B और C 1 day में कितना काम unit, ये इनकी efficiency है, ठीक है, इस efficiency से ये लोग काम कर रहे हैं, अब एक बाह बताओ, C बचा हुआ काम कितने दिन में कर रहा है, 13 दिन में कर रहा है, कितना काम बचा, ये कैसे पता चलेगा, A ने कितने दिन तक काम किया 5 दिन तक, तो 5 दिन में कितना काम किया होगा A ने, सोचि भी नहीं है, मतलब अब क्या रहा है कि a plus b की efficiency है 4 unit और b plus c की efficiency है 3 unit और यहां से देखो equation 2 है और variable 3 है, 1, 2 और 3, 3 variable है a, b और c और equation 2 है, तो direct solve करना बहुत impossible काम है, तो इसलिए हमें कुछ न कुछ सोचना पड़ेगा, अब आप यह सोच लीजे कि कुछ भी हो जाए, a को हमने 5 दिन काम कराना है, b को 7 दिन काम कराना है, और c को 13 दिन काम कराना है, कैसे कराना ह वो हमारे हाथ की बात है, तो हमने क्या करना है, देखो, a ने जैसे मानलो, कल से काम स्टार्ट करना था, तो a अकेला काम नहीं करना चाहता, क्योंकि a अकेले की हमें efficiency नहीं पता, इसलिए a, b को phone करेगा, कहेगा कि भाई, जो तु बाद में 7 दिन आने वाला है काम करने के ल पांस दिन काम करा तिया, ठीक है, अभी आप समझ नबस धिहान से, a और b को पांस दिन काम करा तिया, 7 में, कोई फर्क नहीं पड़ने वाला काम पे, अब क्या हुआ कि b ने काम करना है, लेकि b तो पांस दिन a के साथ कर चुका है, तो इसलिए b के अब बचे दो दिन, लेक C इस बात को मान गया, और C ने का चल ठीक है, दो दिन में louva, मुझे कोई प्रॉबलम नहीं है, तो B और C ने दो दिन काम कर लिया, अब C जो है, बचा हुआा काम, जो तेरा दिन में करना था, दो दिन B को दे चुका है, तो C बचा हुआ काम कितने दिन में करेगा 11 दिन में करने वाला है बाहत समझ में आई ना उमीद है ये concept आपको clear हो गया होगा अब यहां पर आप देख लीजिए A ने 5 दिन काम किया B ने 7 दिन काम किया और C ने 11 दिन काम किया कैसे किया है यह हमारी मर्जी हम कैसे उनसे काम करवा रहे क्योंकि काम पे तो कोई फर्क पढ़ने वाला नहीं और ना उनकी efficiency पे फर्क पढ़ने वाला है अब बाह समझने वाली यह है कि अगर मैं आपसे कहूँ कि A और B एक दिन में कितना काम कर रहे है चार युनिट और कितने दिन तक साथ में काम किया पास दिन तक तो अगर एक दिन में चार युनिट कर रहे है तो पास दिन में कितना काम कर दिया होगा बीस युनिट कर दिया होगा भी और सी एक दिन में कितना काम कर रहे है 3 unit और 2 दिन तक 7 में काम किया तो कितना काम कर दिया होगा 6 unit कर दिया होगा अगर अभी तक मैं देखूँ तो total काम कितना हो चुका है 26 unit काम हो चुका है अभी तक 26 unit काम हो चुका है तो बचा कितना काम 22 unit 22 unit कैसे बचा कि भाई total वर कितना था 48 48 में से 26 तो हो चुका है अगर 26 हो चुका है तो remaining कितना बचेगा 22 unit ही बचेगा जाहिर सी बात है और ये 22 unit किस के लिए बचा है ये बचा C के लिए और C जो है 22 unit करने में 11 दिन ले रहा है इसका मतलब एक दिन में C कितना काम कर रहा है 2 unit तो C की जो efficiency है वो क्या आगई 2 unit per day तो C जो है वो 2 unit per day के हिसाब से काम करता है तो C को कितना time लगेगा time equals to क्या होता है बचे time equals to होता है work upon efficiency तो work कितना है यहाँ पे 48 और efficiency कितनी है 2 अगर ये कड़ जाएगा तो कितना आएगा कैसे निकालते बहुत simple हो गया अब आपके लिए देखो यहाँ पे देखो B और C दोनों मिलके कितना काम कर रहे है 3 unit काम कर रहे है जिसमें से C के हिस्से में कितना काम गया 2 unit तो B के हिस्से में कितना जाएगा 1 unit काम जाएगा अगर B के हिस्से में 1 unit गया और A और B 4 unit कर रहे है तो A के हिस्से में कितना काम जाएगा 3 unit जाएगा तो B के efficiency 1 unit आ गई और A के efficiency कितनी आ गई 3 unit आ गई तो clear है ना question तो यह बहुत important question है आपके हर एक exam में इस तरह के question पूछे गए है एक दो question और लेंगे हम यह type हमारा फोर चल ला है बहुत शांदार question हम लोग ले रहे हैं उठा रहे हैं यहाँ पर next question एक बार फिर से देख लेते हैं क्या है next question एक question और से ममने ऐसे ही उठा रहे हैं ध्यान से question पढ़ना पहले question पढ़ लो मैं थोड़ा सा time दे रहा हूँ आपको question पढ़ने के लिए तो A और B can do a piece of working 12 days यह question पूरा पढ़ लीजे ध्यान से जब तक मैं यहाँ पर लिख भी लेता हूँ A और B काम को 12 days में कर लेते हैं ठीक है और B और C इस काम को करने में कितने दिन ले रहे हैं 6 2 by 3 days ले रहे हैं उसके बाद B आया, B ने जो आगे चार दिन काम किया, और फिर C आया और C ने जो बचा हुआ काम है वो 7 डेs में कर दिया, कितने डेs में कर दिया, 7 डेs में बचा हुआ काम कर दिया, तो पूछ रहे है, क्या पूछ रहे है, A alone would complete the work, A की बात पूछी गई है कि A कितने दिन में इस काम को कर देगा, ठीक है, अब मैं आपे ले लेता हूँ LCM, ठीक है, लेकिन LCM लेने से पहले इसे थोड़ा सा simplify करके, लिखते हैं, तो A तो 12 days आ जाएगा, और B का कितना आ जाएगा, 6 2 by 3 को थोड़ा simplify करते हैं, तो कितना 20 by 3 days, ठीक है, अब सबसे पहला काम है LCM लेना, जब कभी भी LCM लेते हैं, तो इस denominator को इगनोर कर दो, 12 और 20 का ही LCM ले लो, कितना होगा, 60, तो 60 unit काम करना था, एक दिन में कितना काम करेंगा, 5 unit, कैसे आया, 60 divided by 12, और एक दिन में कितना काम करेंगे, 9 unit, बात समझ में आई 9 unit, अब बात यह आई, कि आप समझी गए होंगे, कि A अकेला 3 दिन काम नहीं करने वाला, तो A अकेला 3 दिन काम नहीं करेंगा, तो A किसे फ़ोन करेंगा, B को, और B के कितने दिन लेगा अपने साथ, 3 दिन अपने साथ लेगा, तो अब यहाँ पे देखो, अब हमने क्या कर करना है कि A और B को इखटे तीन दिन साथ में काम करा देना है ठीक है जी A और B को इखटे तीन दिन साथ में काम करा दिया फिर अब बचा B बी ने चार दिन करना था तीन दिन कर चुका है तो B का कितना दिन बचा अब एक दिन एक दिन वो किस के साथ जाएगा C के साथ कितने दिन काम करने वाला है सिर्फ 6 दिन क्योंकि अपना एक दिन किसे दे चुका है B को दे चुका है ठीक है अब यहां पर देखें अगर A और B एक दिन में 5 यूनिट काम करते हैं तो 3 दिन में कितना काम किया होगा इन्होंने 15 यूनिट भाई 5 यूनिट पहले दिन 5 यूनि इनोंने और कर दिया, तो कुल मिला के बात यह कि, अगर अभी तक मैं बात करूँ, तो 15 पलस 9, टोटल काम कितना हो चुका है, हमारा 24 उनिट काम हो चुका है, ठीक है, करना कितना था हमने 60, 60 में से 24 उनिट काम हो चुका है, तो अब काम कितना बच्चा मेरा 36 यूनिट, जो कि कौन करेगा C, अब C जो है वो 36 यूनिट काम कितने दिन में कर रहा है, 6 दिन में कर रहा है, अगर 36 यूनिट काम 6 दिन में कर रहा है, तो जाइर सी बात है, एक दिन में कितना काम कर रहा है, 6 यूनिट, तो C की Efficiency कितनी आग कर रहें, 9 units, जिसमें से see तो कर रहें, 6 units, तो जाइर सी बात है, B कितना करेगा 3 units, a और B कितना क्रेगा 5 units, जिसमें से B तो कितना कर रहे है 3 units, तो A कीतना करेगा 2 units कर देगा, तो A की efficiency कितनी आघई, यहाँ पर अगर E की बात करें, तो work तो 60 unit है और efficiency 2 unit है इसका मतलब A को कितने दिन लग जाएंगे 30 days लग जाएंगे सर यह आपका answer आ जाएगा clear है ना ठीक है बहुत आसान सा question था तो यह level 2 में भी मैं डालने वाला हूँ इस तरह के questions ठीक है लेकिन यह बहुत important question है यह एक बार मेरी बात ध्यान से सुन लेना अगर नहीं समझ मैं आगा तो दोबारा देखो तेबारा देखो लेकिन इस questions को इस type का आपका छूटना नहीं चाहिए बिलकुल भी तो next question हम ले लेते हैं ध्यान से पढ़िए यह भी इसी तरह का question है जहां पर variable जादा होंगे और equation कम होगी ठीक है लेकिन यह इस type का नहीं है जो अभी हमने किया यह थोड़ा सा इसमें अलग type सी आ जाती है बस plus और minus करना है और कुछ नहीं बहुत simple question है ठीक है plug a filled in two days ठीक है तो two model of B मतलब two B और C और D का एक एक तो C plus D अगर यह साथ में काम कर रहे हैं तो कितने दिन लेते हैं two days लेते हैं काम करने में ठीक है आगे क्या कह रहा है two model of A and one model of C ठीक है तो two A plus C अगर इनकी बात की जाए तो कितने days लेंगे three days लेंगे और आगे क tractor on each of model A, B, C तो यह क्या कह रहा है कि भाई तीन tractor A, B और C यही लेने हैं और यह काम करने में कितने दिन लेते हैं चार दिन लेते हैं तो और हम से क्या कह रहा है कि हम से कह रहा है how long will it take to do the job if a team is made up of four tractor of different models कह रहा है कि अगर चारो लिये जाए मतलब A plus B plus C plus D यह इस काम को कित तो समझी गए होंगे कि भाई equation तो तीन है और variable है चार अगर मैं यहाँ पर इनका सबसे पहला तो काम हमारा LCM लेना है LCM ले लिया तो मैंने कहा कि भाई 12 unit total work है 12 मान लिया मैंने सारा काम करना है तो अगर पहले दो दिन में 12 काम कर रहे है तो एक दिन में कितना काम कर रहे है 6 unit एक दिन में कितना काम कर रहे है 4 unit और एक दिन में कितना काम कर रहे है 3 unit अब एक बाबत हो मुझे इनका time निकालना तो यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि यह जो है A पलस B पलस C इनके efficiency मेरे पास कितनी है 3 unit मतलब पहले 3 ट्रेक्टर की तो efficiency मेरे पास है 3 unit अब मुझे किस की चीए सिर्फ D की efficiency चीए मेरा काम हो जाएगा अब मैं देखो तो D कहाँ है D सिर्फ पहली line में और कहीं पर D नहीं है D सिर्फ पहली line में और अगर आप एक चीज यहाँ पर notice करें तो देखो अगर पहली दो equation भी देखो तो यह क्या है 2B यह क्या है 2A और C पलस C कितना हो जाएगा 2C सिर्फ अकेला कोन रह जाएगा D तो अगर मैं पहली दो equation को add कर दू equation 1 और equation 2 को तो क्या बनेगा 2A पलस 2B पलस 2C पलस D और time कभी add नहीं होता सिर्फ add क्या होता एफिसेंसी तो 6 पलस 4 कितनी efficiency हो जाएगी 10 पहले मैं यहाँ से 2 को मल ले लेता हूँ 2 को मल ले लिया तो क्या बचा A पलस B पलस C और D रहेगा अलग और equals to कितना आजाएगा 10 और A पलस B पलस C की efficiency अभी हमने देखी कितनी है 3 unit तो यहाँ पर मैंने put कर दिया 2 इंटो 3 पलस D equals to 10 तो कितना हो जाएगा 6 पलस D equals to 10 6 इदर आके क्या हो जाएगा minus तो D equals to क्या आजाएगा 10 minus 6 जो कि कितना आजाएगा 4 unit per day यह किसकी efficiency आजाएगी यह efficiency आजाएगी D की बास समझ में आरी है न 4 unit per day तो D के efficiency आगई हमारी 4 unit तो अगर मैं देखो अब सबको add कर दूँ तो कुल मिलाके अगर सभी की बात करें तो कितना काम करेंगे 7 unit per day के इसाब से काम करेंगे तो इनके efficiency आगई 7 unit per day और time was to work upon efficiency तो work को मुझे पता था 12 है और efficiency कितनी आई है यहां से 7 तो कितना time लगेगा 12 by 7 days अब हम देख लेते option किस form में है तो option यह तो हो सकता है 1 5 by 7 की form में यह हो सकता है इसी form में तो इसी form में दिया हुए तो option कौन सा ठीक होना है हमारा D option ठीक होना है क्योंकि क्या हो जाएगा 12 by 7 तो इस question को भी आप देख लेते कि भाही यहां पे भी आमें कुछ नों कुछ add करना पड़ा यहां पे आप देख चुके हैं कि अगर हमारे पास 2 equation होती और 3 variable होते हैं तो questions को किस तरीके से किस approach से solve किया जाता है यहां से मैंने और भी level 2 में बड़े अच्छे question लिये हैं तो वहां पे अगर आपने question करने हैं तो यहां पे अपने अच्छे से पढ़ना पड़ेगा चाहें दो बार पढ़िये ठीक है और आपने पढ़ा भी होगा बहुत अच्छे से thank you